Hello friends, welcome back to PC study channel. Friends, आज हम लोग जो है Bihar board twelfth biology objective का जो है तीसरा क्लास करने जा रहे हैं और हम लोगों ने अभी तक जो है दो क्लास कंप्लीट कर लिया है जो आपको इस चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, राइट। साथ में हम लोगों ने फिजिक्स, केमिस्ट्री और हिंदी objective का भी कुछ क्लास कंप्लीट किया है जो आपको इस चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, राइट। और जो है यहाँ पे मैथ और इंग्लिश objective का क्लास स्टार्ट नहीं हुआ है, जल्दी स्टार्ट हो जाएगा और जैसे जैसे क्लास होते जाएगा सारे क्लास का वीडियोज़ आपको इस चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, राइट। और आप लोगों को पता है कि 50% objective है, तो जितना आपको सब्जेक्टिव में मार्क्स मिलते हैं उतना आपको objective में भी मार्क्स मिलते हैं। बट objective में एडवांटेज ये है इसमें मार्क्स कटता नहीं है और इसको कवर करना आसान होता है यदि सब्जेक्टिव के हिसाब से देखा जाए तो। इसलिए जो है हम लोगों ने सारे सब्जेक्ट्स का objective कराने का सोचा है, तो यहाँ पे आपको सारे सब्जेक्ट्स का objective मिलेगा, राइट। तो आप लोग जरूर देखिएगा जिससे आपका objective अच्छे से क्लियर हो सके। बाकी जो है आज के क्लास को स्टार्ट करते हैं, राइट। तो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे आपको आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फ्रेंड्स आज का जो पहला क्वेश्चन है वो आप लोग यहाँ पे देख लीजिए। पहला क्वेश्चन बोल रहा है कार्बन मोनोऑक्साइड एक प्रमुख प्रदूषण है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, किसका प्रदूषण है? वायु का, जल का, वायु तथा जल का या फिर वायु का। तो इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर ए, वायु का, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की ओर। बोल रहा है निम्नांकित में से कौन जैव आवर्धन प्रदर्शित करता है, ये बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, तो इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर ए, क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, डी डी टी, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट की ओर। बोल रहा है रेडियोधर्मी प्रदूषक के सबसे प्रतिकूल प्रभाव का परिणाम आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का क्या सही होगा आप लोग बताइए। इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर डी, जीन उत्परिवर्तन, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की ओर। बोल रहा है हेरोइन है, क्या है ये बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, तो इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला option number C, diacetyl formine, sorry morphine, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी की ओर। बोल रहा है डीऑक्सीराइबोज तथा राइबोज शर्करा एक ही वेग के हैं जिन्हें कहा जाता है, क्या कहा जाता है ये बताना। क्वेश्चन नंबर फोर्टी का, तो इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर बी, पेंटोसेस, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन की ओर। बोल रहा है डी फोर्टी वन की ओर है, तो बोल रहा है डीएनए के न्यूक्लियोटाइड की अवस्था को किसके द्वारा देखा जा सकता है ये बताना। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन का क्या सही होगा आप लोग बताइए। इसका सही होने वाला है वो होने वाला है ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पे जो है एक्सरे क्रिस्टेलोग्राफी द्वारा, ठीक है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू की ओर। बोल रहा है जब डीएनए के एक विलगन टुकड़े को 82 से 90 डिग्री सेल्सियस पर रखा जाता है तब जो है क्या होता है ये बताना। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू का सही होने वाला ऑप्शन नंबर बी, इसका क्या होता है विकुंडलन हो जाता है। क्या होता है? विकुंडलन हो जाता है, ठीक है।
चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 43 की ओर। बोल रहा है मनुष्य में मात्रात्मक लक्षण का उदाहरण आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 43, तो इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर बी त्वचा का रंग, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 44। बोल रहा है एक जीन के विभिन्न रूपों को कहा जाता है, एक जीन के विभिन्न रूपों को कहा जाता है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 44 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर बी युग्म विकल्पी, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 45 की ओर। बोल रहा है रेशम के धागे में कौन सा प्रोटीन होता है, ये बताना है। क्वेश्चन नंबर 45 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पे फीब्रोइन, क्या होगा फीब्रोइन। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 46 की ओर। बोल रहा है लाइसिन युक्त शक्ति रैटन और तथा रैटन तथा प्रोटीन कैसी किस्में हैं, राइट, यहाँ पे किसी लिख दिया है शायद कैसी किस्में हैं, ठीक है, ये होगा। तो इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला है यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, मक्का। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 47 की ओर। बोल रहा है पेनिसिलियम उत्पादित करता है, ये बताना। क्वेश्चन नंबर 47 का क्या सही होगा आप लोग बताइए। तो इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर डी, ए और सी, ठीक है, ए और सी ये दोनों सही होगा। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 48 की ओर। बोल रहा है निषेचन आंतरिक होता है, ये बताना है। क्वेश्चन नंबर जो है 48 का क्या सही होगा आप लोग बताइए। तो इसका सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर बी सार्क में, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 49 की ओर। बोल रहा है विभिन्नता का मुख्य स्रोत है, विभिन्नता का मुख्य स्रोत क्या है ये बताना है। क्वेश्चन नंबर 49 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर बी उत्परिवर्तन, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पे जो है 50 की ओर। बोल रहा है पूसा शुभ्रा एक किस्म है, ये बताना है क्या होगा। 50 नंबर का क्या आंसर होगा बताइए। तो इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर बी फूल गोभी का, किसका होगा फूल गोभी का। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 51 की ओर। बोल रहा है बिना निषेचन के पौधों का उत्पादन किसके द्वारा किया जाता है ये बताना है। क्वेश्चन नंबर 51 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर सी काइन प्रवर्धन, ठीक है, काइन प्रवर्धन का। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 52 की ओर। बोल रहा है ट्राइटिकम एस्टिवम जो एक हेक्साप्लोइड गेहूं है उसमें होता है, क्या होता है ये बताना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर जो है 52 का क्या सही होगा आप लोग बताइए। इसका सही जो होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर डी 42 गुण होते हैं। कितने होते हैं? 42 गुण सूत्र होते हैं, ठीक है। तो आज के क्लास का ऑब्जेक्टिव यहीं पे एंड होता है। बाकी जो है नेक्स्ट हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे नेक्स्ट क्लास में, राइट। तो आज क्लास को यहीं पे एंड करते हैं। बाकी चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी वीडियोस आएगा उसका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। बाकी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो thank you for watching this video.